नमस्कार, Drishti IAS YouTube channel पर आपका स्वागत है। मेरा नाम है निखिल और आज हम सी सेट का टॉपिक परसेंटेज से शुरुआत करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे परसेंटेज क्या होता है। सी सेट के लिए बहुत महत्वपूर्ण ये टॉपिक है, तो परसेंटेज को समझ लेते हैं। परसेंटेज क्या होता है? परसेंटेज मतलब प्रतिशतता। प्रति से संबंध है, प्रति का मतलब है पर, मतलब पर हंड्रेड, शत मतलब सौ, सौ, शत का मतलब सौ यानी हंड्रेड। प्रति हंड्रेड जो चीज होती है उसको प्रतिशतता कहा जाता है। प्रतिशतता, प्रति का साइन होता है ये, और शत मतलब सौ होता ही है। सौ की तुलना में कोई चीज कितनी है, कोई वस्तु कितनी है, कोई नंबर जो है वो कितना है, वो प्रतिशतता होती है। जैसे एग्जाम्पल से हम अगर समझें, अगर किसी बच्चे के एग्जाम में सौ में से पच्चीस नंबर आए हैं तो परसेंटेज में उसको कहेंगे कि उसके पच्चीस परसेंट नंबर आए हैं। क्यों? क्योंकि वो सौ में से आए हैं। जो नंबर आए हैं वो सौ में से आए हैं, आए कितने हैं? पच्चीस। सौ का पच्चीसवां भाग जो है, जो पच्चीसवां भाग है वो पच्चीस परसेंट है। तो प्रतिशतता होता है सौ के रेस्पेक्ट में जो चीज जितनी होगी वो परसेंटेज होगा। तो अब हम क्वेश्चंस के माध्यम से और कुछ समझेंगे, इसको कॉन्सेप्ट को समझेंगे, क्वेश्चंस के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे कि कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और किस तरह से हमको सॉल्व करना है। तो सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि किस तरह के क्वेश्चंस इसमें पूछे जाते हैं। तो देख लीजिएगा, एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जैसे ये पिज्जा है, मान लीजिएगा दो दोस्त गए हैं पिज्जा हट, पिज्जा खरीदा उन्होंने, एक पिज्जा ऑर्डर किया, ये एक पिज्जा आ गया उनके पास, ये क्या आया पिज्जा, पिज्जा है तो एक क्वांटिटी है, क्वांटिटी कितनी आई? एक, एक ही तो ऑर्डर की है तो एक आया। लेकिन जब ये एक आया तो हम इसको क्या मान सकते हैं, जब ये एक पूरा है, होल है, तो इसको कह सकते हैं ये सौ प्रतिशत है। जो भी एक यूनिट होती है वो पूरी अपने आप में क्या होती है, सौ प्रतिशत। तो हम कह सकते हैं जब उन्होंने जो पिज्जा ऑर्डर किया वो कितना है, हंड्रेड परसेंट है, तो एक का मान कितना हो गया, हंड्रेड परसेंट। या ये कह सकते हैं एक भाग कोई भी होगा, किसी भी चीज की एक यूनिट होती है तो वो हंड्रेड परसेंट होती है। अपने आप में जो पूरी एक चीज होती है वो क्या होती है, हंड्रेड परसेंट। जैसे एक क्लास में, तो पूरी क्लास एक क्लास है ना, तो वो हंड्रेड परसेंट है। एक विद्यालय में, तो विद्यालय एक है तो वो हंड्रेड परसेंट है, उसकी जो क्षमता है वो कुल क्षमता हंड्रेड परसेंट है। तो ऐसा ही अगर ये पिज्जा है तो ये पूरा अपने आप में एक भाग है तो हंड्रेड परसेंट है। चूंकि दो दोस्त गए हैं तो पिज्जा आएंगे तो क्या करेंगे, बंटवारा करेंगे। कैसे, आधा आधा उसको बांट देंगे, आधा एक दोस्त खाएगा आधा दूसरा, तो कितना हो जाएगा इसका एक बटे दो हो जाएगा। आधा आधा भाग मिलेगा तो एक बटे दो हो जाएगा। जब यहाँ आधा हुआ है तो यहाँ पर भी तो सौ का आधा हो जाएगा, कितना हो जाएगा, पचास परसेंट। हम समझ सकते हैं कि अगर एक भाग है तो हंड्रेड परसेंट, आधा भाग है तो क्या हुआ, पचास परसेंट हुआ। ऐसे ही अगर तीन दोस्त आ गए तो हम एक का तीन, एक को तीन हिस्से में बांटेंगे। इस पिज्जा को तीन हिस्सों में बांटा होगा हमने, अगर तीन दोस्त आए हैं तो तीन हिस्सों में बांटा, तब ये परसेंटेज कितना बन जाएगा, thirty three point three three percent. कैसे बना, इसको भी तो हमने हंड्रेड परसेंट को भी तो हमने तीन भागों में बांट दिया। इसी क्रम में अगर चार दोस्त आ गए तो यहाँ पर एक कितने भागों में बटेगा, चार भागों में, वन बाई फोर हो जाएगा। तो परसेंटेज कितनी बनेगी, सौ सौ को चार से भाग करेंगे तो पच्चीस परसेंट। तो हम इससे एक बात हमारी समझ में आती है कि अगर हिस्से की बात करें तो एक हिस्सा बराबर होता है सौ प्रतिशत के, आधा हिस्सा बराबर होता है पचास परसेंट के, एक बटे तीन हिस्सा बराबर होता है तैतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत के, और एक बटे चार यानी चौथाई हिस्सा बराबर होता है पच्चीस प्रतिशत के। चार हिस्सों में बांट दिया इसको बराबर बराबर हिस्सों में। अब ये भी पच्चीस परसेंट है, ये भी पच्चीस परसेंट है, ये भी पच्चीस परसेंट है और ये भी पच्चीस परसेंट है। कुल मिला के पूरा कितना है, हंड्रेड परसेंट। अब इन दोनों का प्रयोग होता है परसेंटेज के क्वेश्चंस को सॉल्व करने में। तो हमें ये जो फ्रैक्शन है, जो ये भाग हैं, इनका पता होना चाहिए। पता कैसे होगा, तो आपको मैं लिख के देता हूँ। ये हंड्रेड परसेंट होता है एक भाग, एक को एक से डिवाइड किया यानी एक आया, एक भाग हंड्रेड परसेंट, एक बटे दो पचास परसेंट, एक बटे तीन तैतीस सही एक बटे तीन परसेंट या thirty three point three three percent भी कहेंगे। एक बटे चार कितना हुआ, पच्चीस परसेंट, एक बटे पाँच बीस परसेंट, एक बटे छः सोलह सही दो बटे तीन परसेंट, एक बटे सात चौदह सही दो बटे सात या फिर चौदह दशमलव दो आठ परसेंट हुआ। ऐसे ही एक बटे आठ बारह सही एक बटे दो परसेंट, एक बटे नौ भाग कितने के बराबर हुआ, ग्यारह सही एक बटे नौ या ग्यारह दशमलव एक एक परसेंट के, और ऐसे ही एक बटे दस बराबर हुआ दस परसेंट के। और ऐसे ही आगे भी दिए हैं, इनको आप याद कर लेंगे तो बेहतर है, आपका एग्जाम में ये समय बचाएगा। समय कैसे बचाएगा वो हम क्वेश्चंस में जानेंगे कि कैसे ये समय बचाता है। अगर क्वेश्चंस में दिया हुआ हो।
कि 300 का छियासठ दशमलव छः छः परसेंट निकालना है। छियासठ दशमलव छः छः परसेंट यहाँ पर दिख रहा है। अगर आपको 300 का निकालने मिले कि 300 का छियासठ दशमलव छः छः परसेंट, तो हम परसेंटेज में देख के घबरा जाते हैं। छियासठ दशमलव छः छः दशमलव भी आ गया, नंबर्स भी ऐसा दे दिया कि छियासठ दशमलव, लेकिन अगर हमें याद है या फिर पता है तो छियासठ सही दो बटे तीन ही तो छियासठ दशमलव छः छः परसेंट होता है। यही तो कितना होता है, छियासठ दशमलव छः छः परसेंट होता है। और इस ये किसके बराबर है, दो बटे तीन भाग के, तो सीधा हम इसका दो बटे तीन भाग निकाल सकते हैं, आपका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से तो ये यूज होना है। कैसे अप्लाई करेंगे, कॉन्सेप्ट क्या क्या रहेंगे, कैसे एग्जाम्स में आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उस पर हम चर्चा करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन से। प्रथम संख्या x दूसरी संख्या y का कितना प्रतिशत है? एक संख्या x दूसरी संख्या y का। अब ये जो शब्द है ना का, ये बहुत महत्वपूर्ण है। एक तो का शब्द यूज होता है आपका और एक से शब्द यूज होता है। शब्द क्या यूज होता है, से। दोनों बहुत महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण क्यों है? देखो का जब भी आ जाएगा तो ये इस चीज को प्रदर्शित करता है कि किसको आपको हर के रूप में रखना है, डिनोमिनेटर क्या बनाना है। संख्या y का, एक संख्या x दूसरी संख्या y का, y का तुलना किससे हो रही है, y से। Y से तुलना है तो y को आपको रखना है हर में। मतलब कहने का ये है कि जिसके बाद में का लिखा हुआ हो, तो जो प्रेडिकेट होता है, अगर ये सब्जेक्ट है और ये प्रेडिकेट है, तो जो प्रेडिकेट होता है या फिर ये कह लें जो का के पास वाला होता है उसको आप डिनोमिनेटर बनाते हैं, हर के रूप में रखते हैं। क्यों? क्योंकि तुलना जिससे हो रही है वही आपको हर के रूप में रखना है। तो यहाँ पर तुलना किससे है, y से। ये कॉन्सेप्ट आपके बहुत सारे टॉपिक्स में यूज होने वाला है, जैसे आपका रेशियो प्रोपोर्शन में भी होता है ये यूज, इसके अलावा आपका लाभ और हानि में भी ये यूज होता है, और भी बहुत सारे चैप्टर्स में ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये आपका यूज होगा। तो इसको याद रखना है कि जिससे तुलना हो रही हो उसको आपको हर में रखना है। अब क्वेश्चन ऑप्शन ए पे आते हैं। जो पहला क्वेश्चन है ये कि x बराबर यदि 12 है और y बराबर 60 है तो परसेंटेज निकालनी है। अब मैंने क्या बताया है कि जो का लिखा है का, उसको हर के रूप में रखना है, तो का y के लिए यूज हुआ है ना, तो मैंने ऑप्शन ए सोल्व किया और हर के रूप में रख दिया 60 को। ठीक है, जो बाकी बचा हुआ है x, उसको क्या लिखेंगे हम, ऊपर लिखेंगे न्यूमरेटर बनाएंगे, अंश बनाएंगे, यानी 12 लिखा। अब 12 बटे साठ तो आ गया, लेकिन हमें बताना है परसेंटेज में। तो एक तरीका तो यही है कि मैं इसको मल्टीप्लाई कर दूं 100 से, क्योंकि 100 का भाग निकालना है। कितना परसेंट आ गया, 12 पंजे बी, किससे काटेंगे, 12 से काटा 5, 5 से काटा यहाँ पर आ गया 20 और आपका आंसर आया 20%। या फिर ये कर सकते थे, हमने 12 बटे साठ तो लिखा ही हुआ था, इसको सॉल्व कर लेते हैं फ्रैक्शन में, तो कितना आता, एक बटे पाँच, और एक बटे पाँच का तो आपको पता है, ये एक बटे पाँच ही तो आया है, ये भाग आया है कि पाँच का एक भाग है, ऊपर वाली जो वैल्यू है वो कितनी है, एक भाग है, और नीचे वाली वैल्यू कितनी है, पाँच भाग है, तो एक बटे पाँच तो कितना होता है, बीस परसेंट होता है। इससे पहली वाली स्लाइड में भी हमने देखा था कि एक बटे पाँच कितना होता है, बीस परसेंट होता है। तो ये सोल्व हो गया। ऐसे ही ऑप्शन बी को सॉल्व करते हैं, क्या है, सत्तावन एक्स की वैल्यू है, वाई की वैल्यू है पिचानवे, तो सॉल्व करेंगे सत्तावन डिवाइड बाई नाइन्टी फाइव। अब आपको क्या करना है, इसको पार्ट्स में डिवाइड कर लेंगे, किससे जाए चला जाएगा, उन्नीस से चला जाएगा, उन्नीस तिया सत्तावन, उन्नीस पंजे पिचानवे, वैल्यू कितनी हुई, तीन बटे पाँच, यानी तीन बटे पाँच भाग। तीन बटे पाँच भाग का मतलब कितना होता है, जब एक बटे पाँच बीस है तो तीन बटे पाँच कितना हो जाएगा, साठ परसेंट। एक बटे पाँच बीस परसेंट होता है तो तीन बटे पाँच कितना हो जाएगा, साठ परसेंट। ऐसे ही ऑप्शन सी पे बात करते हैं। ऑप्शन सी की बात करें, ऑप्शन सी में देख लीजिएगा, सी में क्या दिया हुआ है, y की वैल्यू दी है 130 और x की वैल्यू कितनी दी है, 39, तो यहाँ पे रखा हमने 39। डिवाइड करो, 13 से डिवाइड हो जाएगा, तेरह तिया उनतालीस और तेरह ढाई एक सौ तीस, तीन बटे दस, एक बटे दस कितना होता है, दस परसेंट, तो तीन बटे दस कितना हो जाएगा, तीस परसेंट हो जाएगा। एक बटे दस होता है दस परसेंट और तीन बटे दस कितना हो जाएगा आपका, तीस परसेंट। ऐसे ही ऑप्शन डी की अगर हम बात करें तो ऑप्शन डी में क्या रहेगा, देखिएगा, x की वैल्यू चौबीस और y की एक सौ चवालीस, तो y का निकालना है, y रखा हमने नीचे, y का चौबीस कितना है तो चौबीस से हम डिवाइड करेंगे, कितनी बार जाएगा, छह बार जाएगा, यहाँ पर कितना हो जाएगा, एक बटे छः, और एक बटे छः कितना होता है, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट आपका आंसर हो जाएगा। तो इस तरह से आपको ये सोल्व करना था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, देखते हैं क्या है। कॉन्सेप्ट को समझना है सिर्फ, क्वेश्चंस जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाएंगे उन पर भी मूव करेंगे, पहले इससे कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। देखो मैंने बताया था कि से यहाँ पर आ गया, क्वेश्चन क्या है, प्रथम संख्या x दूसरी संख्या y से कितना प्रतिशत अधिक है। मतलब y की तुलना y से तुलना करी है, y को आपको आधार में रखना है क्योंकि y से तुलना है, ठीक है। प्रथम संख्या x दूसरी संख्या y से कितना कितने प्रतिशत अधिक है, तुलना करनी है, x y से तुलना करनी है, x कितनी अधिक है उसकी, तो आपको y को क्या रखना है, नीचे रखना है, हर के रूप में रखना है, डिनोमिनेटर बनाना है। तो ऑप्शन ए पे बात करें अगर, x बराबर कितना है, y बराबर कितना है, x बराबर है 25, y बराबर है 15। तो अगर मैं डिफरेंस की बात करूं, इन दोनों के अंतर की बात करूं, इसने पूछा है कि x y से कितने प्रतिशत अधिक है। अगर सीधा पूछा होता x y से कितने अधिक है तो मैं बता देता उसको कि 25 माइनस पंद्रह इतनी अधिक है, पर किससे अधिक है, y से। y से कितनी, y की वैल्यू कितनी है, पंद्रह, पंद्रह है, तो कितनी अधिक हुई, पंद्रह से इतनी अधिक हुई। इसको हम निकाल लेंगे, जैसे अभी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे, कितना हुआ ऊपर दस और नीचे आ जाएगा पंद्रह। पांच से डिवाइड करें तो कितना आ जाएगा, पांच दूनी दस और पांच तिया पंद्रह, यानी दो बटे तीन हो गया। दो बटे तीन क्या होता है, दो बटे तीन की वैल्यू कितनी होती है, सिक्सटी सिक्स सही टू बाई थ्री, यानी sixty six two by three percent आपका आंसर हो गया। कहने का मतलब ये है कि एक्स वाई से छियासठ सही दो बटे तीन परसेंट अधिक है। पी से समझते हैं और बेहतर इसको। एक्स वाई से कितना अधिक है, एक्स नब्बे है, वाई पचास है, तो नाइन्टी माइनस फिफ्टी इतना अधिक है, नाइन्टी माइनस फिफ्टी, और डिवाइड में आप किससे डिवाइड करेंगे, जिससे अधिक है, वाई से अधिक है, तो कितना पचास, कितनी वैल्यू हो जाएगी चालीस बटे पचास, जीरो से जीरो कटा तो कितना हो जाएगा चार बटे पाँच, एक बटे पाँच होता है बीस परसेंट, तो चार बटे पाँच कितना हो जाएगा अस्सी परसेंट के। ये वैल्यू भाग में है कि एक यूनिट का कितना पार्ट है और ये परसेंटेज में है। अब नेक्स्ट में मूव करते हैं सी। सी क्या दिया है, x है 225, तो 225 माइनस y कितना है 180 है, और आपको हर भाग के रूप में क्या रखना है, डिनोमिनेटर क्या बनाना है 180, क्योंकि y से कितना अधिक है यही तो बताना है। कितना अधिक है ये 45, और नीचे कितना आ जाएगा आपका 180। 45 से काटेंगे तो कितनी बार जाएगा, 45 दूनी नब्बे है, यानी चार बार आपका ये चला गया। कितना हुआ वन बाई फोर, जो कि होता है किसके बराबर, 25% के बराबर। आप सीधा सा बता पाएंगे कि कितना है, 25% है। ऑप्शन डी पे बात करें हम, ऑप्शन डी क्या है, x है 70, y है 35, तो x बराबर 70 है, कितना अधिक है 35 से, माइनस पैंतीस कर दें तो हमें पता चल जाएगा कितना अधिक है। और डिनोमिनेटर क्या रखेंगे, क्योंकि परसेंटेज निकालना है, तुलना किससे है, y से, y की वैल्यू कितनी है 35, तो डिवाइड बाई 35 हो जाएगा कितना 35, यानी 35 डिवाइड बाई 35 कितनी वैल्यू आई एक। अब एक भाग कितना होता है, एक भाग कोई भी चीज होती है वो कितनी होती है 100%। मतलब कहने का ये है कि x y से 100% अधिक है। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट थे। अब और क्वेश्चन से हम समझेंगे कि कैसे हम इनको अप्लाई करेंगे और किस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं।
2012 में, वर्ष 2012 में गेहूं का उत्पादन 60,000 टन तथा 2013 में 80,000 टन था। उत्पादन में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? देखो 2012 में था उत्पादन इतना और 2013 में था, में था इतना, ठीक है। अब वृद्धि हुई वो तो दिख रहा है, 2012 में 60 था, 60,000 टन था, 2013 में 80,000 टन था, वृद्धि हुई, पर कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई यही तो आपको बताना है। तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि वृद्धि कितनी हुई, तो वृद्धि निकाल लेते हैं। वृद्धि निकालने के लिए क्या करेंगे, बड़े वाले में से छोटे वाले को घटा देंगे या फिर बाद वाले में से कम जो पहला वाला नंबर है उसको घटा देंगे। तो वृद्धि कितनी हुई, वृद्धि अगर वृद्धि की ही बात करें तो इतनी हुई, 80,000 टन बाद में हो गया, पहले कितना था 60,000, इतने टन था, यानी टोटल मैं बात कर सकता हूं कि 20,000 टन की वृद्धि हुई 2012 से 2013 में। लेकिन आपको परसेंटेज में बताना है और किस पे वृद्धि हुई, 2012 की जो राशि थी, जो 2012 की वैल्यू थी 60,000, इस पर हुई, जो काम हुआ इस पर हुआ। आपको तुलना किससे करनी है, इससे करनी है, तो इसको आपको क्या बनाना पड़ेगा, डिनोमिनेटर। तो परसेंटेज इंक्रीज या वृद्धि बराबर कितना हो जाएगा, प्रतिशत में निकालेंगे तो 20,000 बटे 60,000, क्योंकि इस पर ही तो हुई है वृद्धि, इंटू हंड्रेड। सॉल्व करेंगे, इससे ये कट जाएंगे, दो तिया छः और तीन से सौ को काटोगे तो कितना आ जाएगा, thirty three one by three percent, या फिर सीधा सा दो बटे छः हो गया था, वन बाई थ्री कितना होता है, thirty three one by three percent. तो इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। आगे मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, देख लेते हैं। ए बी से 20% अधिक है और बी सी से 20% कम है, तो ए सी से कितने प्रतिशत अधिक या कम है। अब ए बी का रिलेशन दे रखा है क्या कि 20% अधिक है, बी सी से 20% कम है और ए सी से कितने प्रतिशत अधिक या कम है, ए का सी से रिलेशन आपको बताना है। अब इस तरह के जब क्वेश्चन होते हैं, हम परसेंटेज तो निकालनी है, कितने परसेंटेज कम है, परसेंटेज निकलती है 100 पर, यानी 100 से तुलना होती है, तो हम एक वैल्यू को इनमें से क्या करते हैं, हम 100 मान लेते हैं। माने किसे, अब देखो ए को ए सी से कितने, सी से, से सी के साथ में आ रहा है, से जो वर्ड है वो सी के साथ में आ रहा है, मतलब तुलना किससे है, सी से तुलना है, तो हम सी को ही 100 मान लें, क्योंकि बाद में तो हमें अल्टीमेटली क्या निकालना है, परसेंटेज निकालनी है, वो भी सी पर निकालनी है। तो सी को हमने मान लिया 100, सी बराबर अगर 100 यूनिट है तो यहां क्या कहा गया है कि बी सी से 20% कम है, तो बी कितना हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा। बीस परसेंट कम सौ के रेस्पेक्ट में जो चीज जितनी है वो उतनी ही होती है, उतनी ही परसेंटेज होती है। अगर सी सौ है तो बी अस्सी होगा, इससे बीस कम है ना, यानी बीस परसेंट कम है। अब बी का पता है आपको, सी का पता है, ए का भी पता कर लें। ए का पता किससे करेंगे? इससे करेंगे। ए बी से बीस परसेंट अधिक है, ए बी से, बी से, बी से अधिक है ना, बी से अधिक है तो बी कितना है आपका अस्सी, तो ए कितना होगा बीस परसेंट अधिक। तो इसका बीस परसेंट निकालें तो बी का बीस परसेंट निकालेंगे तो कितना आ जाएगा अस्सी, eighty multiply by twenty divide by hundred. अस्सी का का मतलब गुणा बीस परसेंट, जीरो से जीरो काट दिए दोनों, आठ दूनी सोलह यानी सोलह अधिक है। अब क्वेश्चन ये बना, बी अगर अस्सी है तो ए कितना है बीस परसेंट अधिक, या फिर ये कह सकते हैं सोलह अधिक है। तो ए की वैल्यू कितनी आ गई आपकी अस्सी और सोलह कितने हो गए अस्सी प्लस सिक्सटीन यानी नाइन्टी सिक्स, छियानवे है। अब जो क्वेश्चन में कहा है उसको सॉल्व कर देंगे। ए सी से कितने प्रतिशत कम है? अब देखो सीधा दिख रहा है ए ए सी कितना है सौ और ए कितना है छियानवे, कितना कम है सी से? तो बेस तो आपका हंड्रेड मिल गया ना, छियानवे कितना है चार कम, और परसेंटेज में भी कितना हो जाएगा चार परसेंट कम। आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन बी, कितना है चार परसेंट कम है। या फिर अगर वैसे सॉल्व करो तो ए की वैल्यू छियानवे यहाँ पे है, सी से तो इसको क्या बनाएंगे आप डिनोमिनेटर यानी हर बनाएंगे, गुणा सौ, कितना हो जाएगा छियानवे परसेंट। छियानवे परसेंट का मतलब चार परसेंट कम, ये ए है सी की तुलना में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी बस्ती की आबादी बीस हजार है, यदि इसमें प्रति वर्ष बीस परसेंट की वृद्धि होती है तो दो वर्ष के पश्चात इस बस्ती की जनसंख्या क्या होगी? अभी आबादी दी गई है कितनी है बीस हजार, बीस परसेंट की हर साल वृद्धि हो जाती है तो दो वर्षों के बाद आबादी कितनी होगी? अभी देखो आबादी दी गई है कितनी बीस हजार, पहले साल में आबादी कितनी बढ़ गई बीस परसेंट बढ़ गई। ये कह सकते हैं पहले अगर सौ परसेंट थी तो अब भी एक सौ बीस परसेंट हो गई, तो एक साल के बाद कितनी हो गई एक सौ बीस परसेंट, तो मैंने इसका निकाल दिया एक सौ बीस परसेंट, एक सौ बीस परसेंट निकाल दिया, ये एक साल के बाद में आ गई। अब अगर एक साल के बाद में ये आबादी आई, सॉल्व करूंगा इसको, जो भी आबादी आएगी वो आ गई, तो इसको सॉल्व करने के बाद में क्या आई, ये एक साल की पहले साल के बाद में आबादी आ गई। जो आबादी आई है वो दूसरे साल क्या होगी बीस परसेंट बढ़ जाएगी, यानी अब जो आबादी है एक साल के बाद में वो कितनी हो गई अब हंड्रेड परसेंट, सौ प्रतिशत, तो अगले साल भी वो क्या हो जाएगी एक सौ बीस प्रतिशत। तो सीधा मैं क्या करूंगा यहाँ पर एक सौ बीस प्रतिशत इसका भी निकाल दूंगा।
इस आबादी का एक साल वाली का 120 प्रतिशत। ये इस किस ये किसके लिए आ गया कंबाइंड होकर के, ये दो साल तक के लिए आ गए आबादी। सॉल्व करेंगे आंसर आ जाएगा, एक जीरो से ये जीरो, एक जीरो से ये, एक और दो, एक और दो, सॉल्व करेंगे बारह गुणा बारह कितना होता है, दो सौ गुणा बारह गुणा बारह एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस दूनी दो सौ अट्ठासी और दो जीरो के दो जीरो ऐसे ही लिख दिए, ये आपका आंसर हो गया। ऑप्शन ए आपका सही आंसर है। तो दो सौ अट्ठासी यानी two eight eight double zero इतनी आपकी अट्ठाईस हजार आठ सौ आबादी है किसके बाद में, दो वर्षों के बाद में। इस तरह से आपको क्वेश्चन सॉल्व कर लेना है। आज की क्लास के लिए इतना ही, बाकी बात करते हैं नेक्स्ट क्लास में। धन्यवाद।